नमस्ते दोस्तों, भाई जय श्री राम। स्वागत है आपका DIVYADRISHTI CLASSES के इस ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पे। आप भी सोच रहे होंगे कि ये थंबनेल पे क्या लिखा है। जी हाँ, मैं उसी टॉपिक पे बात करने वाला हूँ जिस टॉपिक्स ने सबसे ज़्यादा बच्चों को उलझा रखा है, जिस वर्ड को, जिस क्वेश्चन को सबसे ज़्यादा लोगों ने उलझा रखा है, जिसकी जितने वजह से जितना इसके बारे में डिस्कस किया जाए ना, बच्चा उतना ज़्यादा कंफ्यूज होता है। लेकिन मैं इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ कि इसका सोल्यूशन क्या होगा। प्रश्न क्या है पता है? सबके दिमाग में प्रश्न क्या चल रहा है? प्रश्न सबके दिमाग में ये चल रहा है, how to prepare for BSTC 2024। जो BSTC 2024 का एग्जाम होने वाला है उसके लिए कैसे प्रिपेयर करें। क्यों? हमारे पास महीने कितने हैं सर? हमारे पास 3 महीने हैं। लेन देख करके तो 3 महीने हैं अपने पास। 3 महीने के अंदर अपने को पूरा सिलेबस भी पूरा करना है, सिलेबस भी अपने को पूरा करना होगा सर 3 महीने के अंदर। साथ ही साथ 3 महीने के अंदर अपने को जो है वो प्रैक्टिस भी करनी है, सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट चीज़ है प्रैक्टिस भी करनी है। और 3 महीने के अंदर जिस तरीके से हमें तैयारी करनी है, किस तरीके से हम लोग तैयारी करें कि हमारा सिलेक्शन हो सकता है, वो सारी चीज़ें इस वीडियो में बताने वाला हूँ। इस वीडियो में यकीन मानिए आपके सारे सॉल्यूशन हो जाए जो आपके दिमाग में चल रही है ना चीज़ें कि हम लोग नोट्स कैसे बनाएं, किस तरीके से करें, हर एक चीज़ का सॉल्यूशन जो है इस वीडियो में मिलने वाला है। सबसे पहले मैं बात करता हूं, ध्यान से सुनिएगा। सबसे पहले बच्चों के दिमाग में पता है क्या चीज़ आती है? सबसे पहले दिमाग में आती है सर नोट्स कैसे बनाएं, नोट्स कैसे बनाएं। नोट्स के पीछे भागते रहेंगे, नोट्स के पीछे, उसके कोचिंग ले लिए, इधर के ले लिए, ये नोट्स ले लिए, ये ले लिए। भाई वो नोट्स है ना पढ़े हुए अच्छे लगेंगे। आप करके ट्राई करके देख लीजिए। आप कोई नई किताब लाइए, ठीक है, मार्केट से कोई भी किताब लाइए, आप ज्यादा से ज्यादा 2 या 3 दिन पढ़ोगे, उसके बाद में वो किताब है ना वो अलमारी के अंदर पड़ी हुई मिट्टी लग रही होगी उसके, नहीं होगा। किसी और के बनाए हुए नोट्स अगर आप खुद लोगे, उसके और के बनाए हुए नोट्स अगर आप खुद लोगे, यकीन मानिए आप ज्यादा से ज्यादा 2 या 3 दिन वो नए नए जब तक है ना तब तक उनके पढ़ने का मन लगेगा, बाकी आप वो साइड में रख दिए ना एक बार तो वो पड़े ही रहेंगे, एग्जाम तक आप टच नहीं करोगे उन्हें। और ऐसे करते रहते कि अलमारी भर दो, बाहर कोई मेहमान लोग आए वो देखे अपने कमरे को, अरे यार बच्चे का तो बहुत सारा किताबें पढ़ी है, बहुत पढ़ने वाला होगा, कहाँ से पढ़ने वाला है। यकीन समझ रहे हो ना मैं क्या बोल रहा हूँ। तो ये सबसे बड़ा जो चीज़ है ना कि यार नोट्स कैसे बनाए, ये वाली चीज़ क्या है, नोट्स कैसे बनाए। तो मेरे भाई नोट्स देखो 3 महीने का आपका टाइम है, ठीक है, 3 महीने का टाइम है, आपको आरएस की तैयारी नहीं करनी है। डेली आपको जो है वो 6 घंटे पढ़ना है, सिर्फ डेली आपको 6 घंटे पढ़ना है। और जो चीज पढ़ रहे हो ना, जो चीज पढ़ रहे हो उसको आपको रिटर्न में ध्यान रखना है। अपनी लिखी हुई चीज है ना, हमारा पढ़ने का मन करता है, किसी और की लिखी हुई चीज है ना उसका पढ़ने का मन नहीं करेगा। ज्यादा से ज्यादा 1-2 दिन पढ़ लोगे, उसके बाद खत्म है कहानी, उसके बाद नहीं पढ़ पाओगे, यकीन मानो उसके बाद नहीं पढ़ पाओगे। अब कई लोग है ना आलसी लोग होते हैं, सर हम लोग है ना 6 घंटे पढ़ तो लेंगे, नोट्स भी बनाना है, 6 घंटे पढ़ना भी है, रिवाइज करना है, ये सब चीज नहीं होगी। भाई देख, अगर BSTC में सीट चाहिए ना, अगर BSTC के अंदर सिलेक्शन चाहिए तो तपना तो पड़ेगा। लोहा हो, चांदी हो, पीतल हो, चाहे कुछ भी हो, मेहनत की भट्टी में जब तक नहीं तपोगे ना, जब तक अपने आप को खुद हथौड़े की मार नहीं खाओगे ना, कुछ नहीं बनने वाले, कुछ भी नहीं बनने वाले। जब तक अगर खुद अगर मेहनत नहीं करोगे ना, कुछ नहीं होने वाला, यकीन मानो कुछ नहीं होने वाला। तीन चीजें सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है, चाहे किसी भी एग्जाम की तैयारी करते हो आप, तीन चीजें सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है। पहली चीज है जिद, दूसरी चीज है भूख, और तीसरी चीज है पागलपन। तीसरी चीज है पागलपन। जिद, भूख और पागलपन। जिद होता है अपने आप को दूसरों से बेहतर साबित करना। जिद वो नहीं है अपने शरीर से कोई जिद नहीं करना। कई लोग होते हैं जो शरीर से बिल्कुल अकड़ के चलेंगे, क्यों? जिद होता है अपने आप को दूसरों से साबित, बेहतर साबित करना, वो है जिद। उस चीज को याद करोगे ना यार, किसी ने कभी ना कभी किसी ना किसी ने तो आपको कुछ बेइज्जत किया होगा ना, उस चीज को याद करो यार, वो पावर देती है। रॉकेट है ना, रॉकेट वो आसमान की ऊंचाई तब छूता है जब आग लगी हो उसमें। और ये जिद जो है ना, ये वही आग है आपके लिए। जब तक आपके अंदर से आपको कोई चीज नहीं मिलेगी ना, जब तक अंदर से आपके आग नहीं लगेगी ना, तब तक आप किसी भी एग्जाम की प्रिपरेशन ठीक से नहीं कर सकते। दूसरी चीज है भूख। इस बात का क्या मतलब है? भूख का मतलब होता है कि खुद से सेटिस्फाई नहीं होना। मैं ध्यान से सुनिएगा मेरी बात, मैं बहुत बड़ी चीज बोल रहा हूँ। कई लोग आप में से सुनने वाले बोलेंगे यार ये क्या चीज बता रहे हो बच्चे को, मैं सही बता रहा हूँ। खुश हो जाओ, मैंने छह घंटे आज पढ़ाई की है, मैं खुश हूँ, सेटिस्फाई नहीं हूँ, सेटिस्फाई नहीं हूँ मैं। हाँ मैं खुश हूँ, छह घंटे मैंने पढ़ाई की है, लेकिन मैं सेटिस्फाई नहीं हूँ। जिस दिन मैं सेटिस्फाई हो गया ना, जिस दिन मैं सेटिस्फाई हो गया, मेरे प्रोग्रेस रेट है ना वह वहीं अटक जाएगी, उसके बाद मैं ट्राई ही नहीं करूंगा। इसका मतलब है मैं किस में आ जाऊंगा सर, मैं आ जाऊंगा कंफर्ट जोन में। ठीक है, मैं किस में आ जाऊंगा? कंफर्ट जोन में आ जाऊंगा मैं। अगर जिस दिन मैंने मेरे अंदर भूख खत्म हो गई, जिस दिन मैं सेटिस्फाई हो गया कि आज मैंने छह घंटे पढ़ लिए, मैं खुश हूं, अच्छी बात है, सेटिस्फाई भी हो गया कि हाँ मैंने छह घंटे पढ़ लिए, उस दिन मेरी प्रोग्रेस जो है वो खत्म हो जाएगी, प्रोग्रेस रेट बिल्कुल जीरो हो जाएगी। और progress speed, progress rate zero होने का मतलब है कि मैं कंफर्ट जोन में आ जाऊंगा। कंफर्ट जोन में नहीं आना है, कंफर्ट जोन में नहीं आना। आज के टाइम में जितने भी सक्सेसफुल इंसान हुए ना, जितने भी सक्सेसफुल इंसान है, शुरू में जब इसने काम करना शुरू किया ना, लोगों ने उनको पागल बोला है, लोगों ने उनको पागल बोला है। ठीक है, लोगों का क्या मतलब है, कुछ भी कहे कोई मतलब नहीं है। आपके अंदर क्या चीज होनी चाहिए, आपके अंदर होना चाहिए पागलपन। छह घंटे पढ़ना है तो पढ़ना है, छह घंटे तक नोट्स बनाने हैं, नोट्स को रिवाइज करना है तो करना है, लग जाओ, नींद छोड़नी पड़े मंजूर है, खाना पीना छोड़ना पड़े मंजूर है, लेकिन वो छह घंटे का जो टारगेट है ना वो खत्म नहीं होना चाहिए। इंपॉर्टेंट वो चीज है।
कंसिस्टेंसी सबसे बड़ी चीज होती है किसी भी चीज के लिए सक्सेसफुल होने के लिए। अगर किसी भी फील्ड में, किसी भी फील्ड में अगर आपको सक्सेसफुल होना है तो उसमें कंसिस्टेंसी होनी चाहिए। कंसिस्टेंसी का मतलब है निरंतरता, लगातार काम करना। अब मुझे एक बात बताओ, एक छोटी सी चीज पूछता हूँ, महाभारत आप सब लोग जानते हो, है ना? महाभारत आप कभी अर्जुन को तलवार चलाते हुए देखा है? नहीं ना। तीरंदाजी में सबसे बेस्ट है वो। क्यों? उसे एक चीज को पकड़ा और उसके पीछे इतना पागल हो गया कि सबसे बढ़िया धनुर्धर बना है वो, सबसे अच्छा। द्रोणाचार्य को, अपने गुरु को भी उसने डिफीट कर दिया, अपने गुरु को भी हरा दिया था उसने। क्यों? सिर्फ और सिर्फ एक चीज की है। क्या? किसी एक चीज को पकड़ा, किसी एक चीज को लक्ष्य बनाया और उसी के लिए काम करता रहा। यही पागलपन, यही जिद और आगे बढ़ने की भूख, ये तीन चीजें, इन तीनों चीजों का जो डेडली कॉम्बिनेशन है, यकीन मानो तुझे तेरी सक्सेस और तेरी मंजिल की ओर सबसे ज्यादा स्पीड से यही तीन चीजें लेके जाने के। अगर सक्सेस पाना है तो ये तीन चीजें होनी चाहिए। अब बात करें सर ये चीजें हैं उसके बाद कैसे तैयारी करें, तो भाई सुबह उठो ना तो एक चीज बनाओ, to do list. To do list. Sir इस चीज का मतलब क्या है? इस चीज का मतलब है सुबह उठते ही सबसे पहले काम यह है, एक लिस्ट बनाओ, एक पेपर लो और उस पेपर में ये लिख दो कि आज मुझे रीजनिंग के अंदर इतने क्वेश्चन सोल्व करना है, आज मुझे हिंदी के अंदर ये चीज टॉपिक पढ़ना है, आज मुझे इंग्लिश में ये चीज पढ़ना है, आज मुझे हिस्ट्री में ये पढ़ना है, पॉलिटी में ये पढ़ना है, ज्योग्राफी में ये पढ़ना है। जो चीज है ना वो टास्क बना लो, बिल्कुल टास्क बना लो, ठीक है। और कसम खा लो कि जब तक ये चीजें पूरी ना हो मैं चैन से नहीं सोने वाला। नींद छोड़नी पड़े मंजूर है, खाना पीना छोड़ना पड़े मंजूर है, ठीक है। कई लोगों की ये मुआलते होती है कि छह घंटे की नींद जरूरी है, ये था पर फेंकी बात है, बहुत झूठी बात है ये। अब मुझे एक बात बताओ यार, सेना में जो लोग काम करते हैं ना, चौबीस चौबीस अड़तालीस अड़तालीस घंटे उनकी ड्यूटी होती है, अड़तालीस घंटे कंटिन्यू वो ड्यूटी पर रहते हैं। इमरजेंसी हो जाए तो पता ही नहीं है, खाना पीने का पता नहीं होता, ड्यूटी इंपॉर्टेंट है। वो भी तो जिंदा है, वो भी इंसान है, हम भी इंसान है। तो ये दिमाग से हटा देना चाहिए कि छह घंटे नींद की जरूरत है, कोई जरूरत नहीं है। आप जिसमें फ्रेश हो जाओ, जितने घंटे आपको सोना है उतने घंटे फ्रेश हो जाओ, बस वही चीज है। एक फिक्स है ना आपका, हर एक बायोलॉजिकल क्लॉक होती है अपने बॉडी के अंदर, वो किसी फिक्स टाइम के लिए सेट कर दोगे ना आप चीजें, बस वैसे ही चलती रहेगी। किसी आदमी का फिक्स टाइम है कि वो पांच घंटे सोएगा, उसके बाद वो पूरा दिन काम कर सकता है, वो पांच घंटे तक पूरी जिंदगी निकाल सकता है, पांच पांच घंटे सो के। आपकी बॉडी जिस टाइम के लिए आप सेट करना चाहो ना उस टाइम के लिए सेट हो सकती है, ध्यान रखिएगा, उस टाइम के लिए सेट हो सकती है। तो एक तो ये चीज ध्यान रखनी है, टू do list बनानी है। दूसरा, आपको साथ ही साथ नोट्स भी बनाना है, आपको साथ ही साथ जो है नोट्स भी बनाना है। अब कई लोग क्या करेंगे, नोट्स है ना, बड़े बड़ी कोचिंग के बड़े बड़े नोट्स लेंगे। आरएस की तैयारी थोड़ा ना कर रहे हो यार, BSTC की तैयारी करनी है।
सक्सेस या सफलता उसे नहीं मिलती जो सब कुछ पढ़ता है, उसे मिलती है जो एग्जाम ओरिएंटेड पढ़ता है। एग्जाम ओरिएंटेड का मतलब है जो आपके एग्जाम की नीड है, जो आपके एग्जाम की डिमांड है, सिर्फ वही चीज पढ़ो, बाकी सबसे कोई मतलब नहीं है, बाकी सबसे किसी चीज से कोई मतलब नहीं है। क्यों फालतू में पढ़ के टाइम वेस्ट करना? सिर्फ इतना देखो, क्या ये मेरे ये टॉपिक मेरे एग्जाम में है? बिल्कुल है। क्या ये मेरे सिलेबस में है? बिल्कुल है, तो मुझे इसे तैयार करना बस। जितना आपके एग्जाम में पूछा जाए उतना ही पढ़ो। एक्स्ट्रा चीजें पढ़ोगे तो वो नॉलेज लेने वाली कई चीजें ना, एक्स्ट्रा चीजें पढ़नी चाहिए नॉलेज, वो आपको कमा के देगा नहीं, वो आपको सिलेक्शन नहीं देगा। सिलेक्शन वो चीज देगी जो आपके एग्जाम में आनी है और आपने सिर्फ वही चीज पढ़ी है, वो आपको सिलेक्शन देगा। तो दो चीजें, एक टू do list बनानी है और दूसरा नोट्स आपको वही चीज बनानी है जो आपके एग्जाम में आने वाली चीजें, सिर्फ वही चीजें आपको बतानी है और कुछ नहीं करना। अब सर तीसरी सबसे इंपॉर्टेंट चीज है, पता, तीसरी सबसे इंपॉर्टेंट चीज है वो है रिवीजन। वो है रिवीजन। कई बार सक्सेसफुल जो हो चुके हैं, जिन्होंने एग्जाम क्रैक किया है, उनसे जब हम लोग पॉडकास्ट में बात करते हैं तो वो लोग ये बोलते हैं सर हम लोगों ने रिवीजन किया था। सबसे इंपॉर्टेंट चीज है ना, सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है वो चीज ये है रिवीजन। अगर आपका टाइम पे रिवीजन नहीं है ना, कोई मतलब नहीं है। आगे वाले पढ़ते जाओ पीछे वाले साहब, आगे वाले पढ़ते जाओ पीछे वाले साहब, कोई मतलब नहीं उस चीज से, कोई भी मतलब नहीं है। रिवीजन सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट। तो कैसे करोगे आप? मंडे से लेकर, आप मंडे से लेकर फ्राइडे को पढ़ो, सोमवार, मंगलवार, बुधवार, गुरुवार, शुक्रवार, मंडे से लेकर फ्राइडे तक पढ़ाई करो, बिल्कुल अच्छे से बढ़िया, हर एक टॉपिक पढ़ो। सैटरडे को आपने इस पूरे वीक में जो भी पढ़ा उसका रिवीजन, बिल्कुल कंप्लीट रिवीजन, शुरू से लेकर एंड तक जो आपने नोट्स बनाए हैं वो सारे रिवीजन करते जाओ सैटरडे को। और संडे को क्या करना है? संडे को सर करना है प्रैक्टिस, जो आपने टॉपिक पढ़ा है उसकी प्रैक्टिस करनी है, उसके क्वेश्चंस की प्रैक्टिस करनी है। यकीन मानिए ये तीन महीने तक आप फॉलो कर लीजिए, तीन महीने तक फॉलो कर लीजिए, आपके स्कोर इस बीएसटीसी एग्जाम के अंदर 500 प्लस ना जाए तो बता देना, 500 प्लस ना जाए, मैं तो बोल रहा हूँ 550 प्लस भी चला जाए। ये चीज हो सकती है अगर ये तीन काम किए तो। सबसे पहला सुबह उठते ही टू do list बनाओ, दूसरा नोट्स बनाते जाओ साथ, अपने नोट्स काम आएंगे, अपने हथियार खुद तैयार करो अपने एग्जाम के लिए, वही आपके लिए साथ है। किसी और के दिए हुए हथियार कोई काम नहीं आते, कोई काम नहीं आते भाई। आप खुद अपने साथ रहोगे, अंधेरा होता ना अंधेरा, परछाई भी साथ छोड़ देती है। तो किसी और के हेल्प से, किसी और के हेल्प में, हेल्प के भरोसे बैठकर अगर आप अपने बीएसटीसी के एग्जाम या किसी भी एग्जाम के लिए प्रिपेयर कर रहे हो और किसी और के भरोसे अगर बैठे हो तो कुछ नहीं मिलने वाला, ठीक है, कुछ नहीं मिलने वाला उससे। अंधेरे में परछाई तक साथ छोड़ देती है। साथ देने वाली दो ही चीजें हैं, आपका दिमाग और आपके शरीर की ताकत। इस बात का मतलब है आपका बॉडी का हेल्थी होना भी जरूरी है और आपके माइंड का हेल्थी होना भी जरूरी है। और ये चीजें तभी हो सकती है जब आप अपने अपने आप को एक डिसिप्लिन, टाइम रूटीन, एक टाइम टेबल के अंदर अपने आप को डालते हो। वो चीज सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है वो चीज, ठीक है, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। अब मैं आपको है ना इसके बाद में एक चीज बताता हूँ।
आपको एक चीज बताता हूँ, कई लोग बोलते हैं ना हम लोग है ना डिसिप्लिन के टाइम के अंदर कैसा है। एक साइकोलॉजी का बहुत अच्छा प्रिंसिपल बताता हूँ, साइकोलॉजी का बहुत अच्छा प्रिंसिपल बताता हूँ क्या चीज है, है ना, लॉजिकल, उसको है ना थोड़ा सा मैं एक मॉडिफाई करके लॉजिकल वे में बताता हूँ, ध्यान से सुनिएगा। ये चार टायर है, ठीक है, ध्यान से सुनिए, ये चार टायर है और इन चारों टायर को मैंने ना बेल्ट से बांध दिया है, आपस में कनेक्ट कर दिया इनको बेल्ट से, इनको मैंने आपस में बेल्ट से कनेक्ट कर दिया है, ये बेल्ट से मैंने कनेक्ट कर दिया, ठीक है, ये बेल्ट से मैंने इनको आपस में कनेक्ट कर दिया। अब इस टायर का मैं नाम दे रहा हूं, ये टायर नंबर वन है, ये टायर नंबर टू है, ये टायर नंबर थ्री है और ये टायर नंबर फोर है। ये मैंने चार नाम दे दिए। अब बहुत ही ध्यान से लॉजिकल सोच के बताना, अगर मान लो, अगर मान लो, ध्यान से सुनिएगा, मैंने इस फर्स्ट वाले टायर को है ना बहुत ज्यादा स्पीड से घुमा रहा हूं, इस फर्स्ट वाले टायर को बहुत ज्यादा स्पीड से घुमा रहा हूं, तो क्या इससे पूरी मशीन की स्पीड ज्यादा होगी या कम होगी? इस पहले वाले टायर को मैं बहुत ज्यादा स्पीड से घुमा रहा हूं, तो क्या इससे पूरी मशीन की जो स्पीड है वो कम होगी या ज्यादा होगी? ऑब्वियसली बात है, ये पहला घूमेगा बहुत ज्यादा तो ये भी घूमेगा, ये भी बहुत ज्यादा तेज घूमेगा, ये भी, यानी ओवरऑल पूरी मशीन है उसकी स्पीड ज्यादा होगी, बिल्कुल वाजिब बात है। और अगर मान लो ये टायर किसी वजह से खराब हो गया और वो धीरे घूमने लग गया, तो क्या इस बात का मतलब ये नहीं है कि ये पूरी मशीन जो है वो भी स्लो काम करने लग जाएगी? आपके पूरे दिन का जो रूटीन है उसकी आपकी एक गलत आदत पूरे रूटीन को इफेक्ट करती है। कोई आदमी सुबह चार बजे की जगह आठ बजे उठता है, कुंभकर्ण की जैसे, आठ बजे अगर वो उठता है तो उसके दिन की शुरुआत जो है वो आठ बजे हो रही है। इसका मतलब है कि वो पहली जो उसकी आदत है वही स्लो है, तो आगे वाली आदत भी स्लो ही होगी, दिमाग भी स्लो काम करेगा और प्रोडक्टिविटी भी स्लो मिलेगी। तो ओवरऑल पूरे चौबीस घंटे की उसकी जो प्रोडक्टिविटी होगी, चौबीस घंटे का उसका जो रूटीन होगा, उसमें उसकी प्रोग्रेस रेट क्या होगी, बहुत ही स्लो होगी, या रेट जो है बहुत ज्यादा स्लो हो जाएगी प्रोग्रेस रेट, या अगर हम लोग बात करें तो उसकी प्रोडक्टिविटी बहुत ज्यादा कम हो जाएगी। लेकिन वही अगर वो अपनी इस आदत को सुधार ले, सुबह जल्दी उठ के काम करना शुरू कर दे, तो यकीन मानिए उसका पूरा दिन जो है ना उसकी प्रोडक्टिविटी बढ़ जाएगी। किसी एक चीज को पकड़ो, किसी एक चीज को सुधारो, सब में कमियां होती है यार, कोई अपने आप में पूरा नहीं होता, सब में कमियां होती है, लेकिन उस कमी को पकड़ो, उसको सुधार लो, रूटीन सेट करो, टू डू लिस्ट बनाओ, नोट्स बनाओ, टाइम टू टाइम रिवाइज करो, प्रैक्टिस करो, और सिलेक्शन फिर भी ना हो तो आप मुझे बताना, सिलेक्शन अगर फिर भी ना हो तो आप मुझे बताना। ये तीन चीजें काम करनी है। पहला, आपको टू डू लिस्ट बनाना, हर दिन की टू डू लिस्ट होनी चाहिए, हर दिन की टू डू लिस्ट होनी चाहिए। दूसरा, दूसरी चीज नोट्स बनाना है। तीसरा, प्रैक्टिस करनी है हर संडे को, मंडे से लेकर फ्राइडे तक जो चीज पड़ी है सैटरडे को उसका करो रिवीजन और संडे को उसका टेस्ट। अपने आप को टेस्ट दीजिए, आप अपने आप को आंकिए। आपकी सफलता के लिए आप खुद जिम्मेदार है, और आप अगर विफल हुए, सफल नहीं हो रहे, उसके लिए भी जिम्मेदार आप खुद है। उसके लिए किसी और को दोष देने में कोई मतलब नहीं है। आपकी फैमिली आप पे डिपेंडेड है, आपके अपने मम्मी पापा को अगर आपको ये फील करवाना है, अपने पापा को ये फील करवाना है कि यार मेरे शेर को पैदा किया है, तो आपको काम करना पड़ेगा, आपको मेहनत करनी पड़ेगी पागलों की तरह। तीन चीजें याद रखो, जिद होना चाहिए अपने आप को दूसरों से बेहतर साबित करने का, भूख होनी चाहिए, आज जितनी मेहनत की है ना कल उससे ज्यादा करूंगा, और तीसरी सबसे इंपॉर्टेंट पागलपन, किसी की मत सुनो। एक भीड़ होती है ना, भीड़, एक रोड है उस पर बहुत ज्यादा भीड़ जा रही है, एक पागल इंसान आएगा ना उधर, सारे लोग रोड से साइड हो जाएंगे, यार इसको जाने दो पहले, क्यों, वो पागल है। मुसीबतें भी, अगर आपका पागलपन बहुत तेज है, बहुत स्ट्रांग है, तो मुसीबतें अपने आप साइड में हो जाएगी और आप अपना रास्ता, आप अपना मंजिल का जो रास्ता है वो आसानी से तय कर पाओगे। वरना ऐसा है भीड़ का हिस्सा बना रहोगे। भीड़ का हिस्सा बनना है या भीड़ जिस वजह से आई है वो वजह बनना है, ये डिपेंड आप पे करता है। या तो भीड़ के होने की वजह बन जाओ या भीड़ में भीड़ का हिस्सा बन जाओ, ये आप पे डिपेंड करता है। I hope मेरी सारी चीजें समझ में आ रही होगी आपको। जिद होनी चाहिए, पागलपन होना चाहिए, भूख होनी चाहिए। ये तीनों चीजों के साथ काम क्या करना है, इन तीनों चीजों का डेडली कॉम्बिनेशन के साथ काम क्या करना है, स्टडी करना है ऑनेस्टली, बिल्कुल ईमानदारी से छह घंटे पढ़ना है तो पढ़ना ही है, ठीक है। क्या करके टू do list बनाना है, नोट्स बनाना है और साथ ही साथ रिवीजन टाइम टू टाइम करते रहना है। टू do list में जो चीज बना दी, जो आज लिख दिया आपने, शाम को खाना खाने से पहले वो चीज कंप्लीट होनी चाहिए, चाहे उसके लिए कुछ भी छोड़ना पड़े मंजूर है। खाना लेट हो जाए एक घंटा मंजूर है, वो पूरा होना चाहिए टॉपिक। अगर वो चीज हो रही है तो सिलेक्शन है, वरना ऐसा है टाइम वेस्ट भी हो जाएगा और कुछ भी नहीं मिलेगा, फिर पछताने के सिवा कुछ नहीं है, कोई सुनने वाला नहीं है, कोई सुनने वाला नहीं है। समझ पा रहे हो ना मेरी बात? चलिए मिलते हैं हम लोग अपने नेक्स्ट वीडियो में। I hope ये ये वीडियो आपको हेल्प जरूर करेगा। Thank you everyone, thanks a lot.